चटपर्व के चलते आज शनिवार को भी श्रधालू ने सूर्य को अर्ग दिया आपको बता दें कि चटपर्व का आज समापन कार्यक्रम था श्री सूर्य मंदिर सेवा समीती की ओर से कार्यक्रम का आयोजन किया गया था इसी कड़ी में आज शनिवार को भी यमुना नदी काच्वा पुल के समीप बड़ी संख्या में श्रधालू ने पहुँच कर सूर्य को अर्ग दिया इस अवसर पर सूर्य मंदिर सेवा समीती के प्रधान सुरेश यादव ने कहा कि इस बार हरियाना सरकार द्वारा जो नए घाट की विवस्ता की गई थी वह बेहधी सराहनिये है उन्होंने मुख्य मंत्री मनोहर लाल खचर का इसके लिए धन्यवाद किया इस मौके पर बड़ी संख्या में महिलाओं ने नदी के अंदर खड़े होकर सूर्य देवता को नमस्कार किया एवं पूजा अर्चना की आज भी मौके पर बड़ी संख्या में पुलिस बलतेनात रहा सभी शद्धालू द्वारा छट मया की पूजा की गई यहां हम आपको बता दें कि छटपर्व सेवा समीती की ओर से हर वर्ष श्री रामकता का आयोजन करवाया जाता है एवं बड़ी संख्या में शद्धालू पहुँचकर कारेक्रम में शर्कत करते हैं शनिवार को छट कारेक्रम का समापन हो गया परनाल से समाचार एक्सप्रिस की रिपोर्ट सरकार द्वारा जो 2800 पूट घाट बनाया गया है उसमें पहला छट परव का पुजा हो रहा है और यह हरियाना सरकार का जो घाट बनाया है यह हम सब के लिए बड़ी सोहागे की बात है करनाल सारबाद योटा जो इस घाट में सभी त्यवार बहुत अच्छी करा से मराया जाता है कैसे बैसा की महा छट परव, सरसती पूजा, दुरगा पूजा, गनेश पूजा और अन्य पूजा सभी बहुत आराम से सभाब के लिए बहुत अच्छा सोनात है पूलीर के किस तरगे बन मदा है पूलीर परससन और शचाई defeatsy का दियातारी ये चहट परम में बहुत मलब कर रहा है और अधिक परसासिध भी, मंदत क्राम मन्दत भी इस चहट परममे सभी सर्दानीं को सेवा हर सभ से किया जा रहा है ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल इकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइप, शेर और सब्सक्राइब करें घंडे वाल स्बीच जरा वें लिए सुवेट अधर्णाइब करें